हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज की आपने जो वीडियो का थंबनेल देखा कि अब ग्रेजुएशन या bcom करने का कोई बेनिफिट नहीं है, यानी कोई फायदा नहीं है bcom करने का, ठीक है। मैं इसी चीज को एक्सप्लेन करता हूं कि ये थंबनेल क्यों है, क्योंकि मैं बच्चों का सिनेरियो बता रहा हूं जो ये bcom करने का कोई फायदा नहीं है। bcom जो हम कर रहे हैं जस्ट एक कर लेते हैं, करना है बस, लास्ट टाइम पे भी पढ़ के कर लेते हैं, ये बच्चों का मानना है। मैं थोड़ा सी चीजें आपको समझाने की कोशिश करता हूं, क्योंकि आपका ना बहुत पुराने समय से कई बार कोई चीज चली आती है ना, तो वो चीजें एक माइंड में फिट हो जाता है। जैसे कि मैं फॉर एग्जांपल बताऊं, टेंथ बोर्ड होता है आपका, कहा जाता है पढ़ना बहुत जरूरी है भाई, टेंथ में पढ़ लो, टेंथ में मार्क्स नहीं आए, और इनफैक्ट आपने भी टेंथ में जी तोड़ मेहनत की होगी, आपके टेंथ में बहुत अच्छे मार्क्स भी आ गए होंगे, क्या उसका कोई बेनिफिट मिला? आप खुद से ये सवाल करो। लेकिन एक बहुत पुराने समय से ये बात चली आ रही है कि टेंथ के अंदर अच्छी मेहनत करनी है। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको टेंथ में पढ़ाई नहीं करनी चाहिए, करनी बहुत अच्छी बात है, लेकिन जस्ट मैं समझाना चाह रहा हूं कि जो बैक से चला आ रहा है, पीछे बैकलॉग से चला आ रहा है, बिल्कुल क्या उसका कोई बेनिफिट हुआ? बस पीछे से सुनी बातें आ रही है। सेम ट्वेल्थ में भी ऐसा ही रहता है कि ट्वेल्थ में आपने बहुत मेहनत करी, दिन करी रात करी, भाई ट्वेल्थ पढ़ना है, ट्वेल्थ अच्छा करते हैं। क्या ट्वेल्थ करने के बाद अब तो आपका एडमिशन भी हो गया, क्या बेनिफिट मिला? सिर्फ एडमिशन ही तो हुआ, ऐसा क्या आपको एक्स्ट्रा मिल गया? पढ़ना अच्छी बात है, लेकिन आपको कुछ हासिल नहीं हुआ। जब हम सिंपल सा एक एग्जांपल देखिए, अगर हम जब नाइन्थ क्लास में होते हैं ना, तो हमारी स्टडी खत्म नहीं होती, क्योंकि पता है कि हमारा स्टडी ना आगे जाना है, हमारा स्टडी बिल्कुल कंटिन्यू आगे जाना है। जब नाइन्थ क्लास में होते हैं तो एक होप होता है यार नाइन्थ में पढ़ ले अच्छे से, टेंथ में फिर बोर्ड में दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि टेंथ भी आपने पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है, टेंथ पढ़ना ही पढ़ना है। तो टेंथ में आप बहुत मेहनत करते हो। अब जब टेंथ पास आउट हो जाते हो अच्छे नंबर से, तो उसका बस एक ही रेलिवेंसी रह जाती है, क्या सर? आपका स्ट्रीम चूज करने का, ठीक है। और मैं ये चीज बताऊं ना, नीट जेई वगैरह एट से पढ़ने लग जाते हैं, तो ये सारी चीजें ना एक बस आज के टाइम पे मेरा मानना है कि आठवीं के बाद नीट की तैयारी या फिर दसवीं के बाद नीट की तैयारी टेंथ क्लास के बाद करवा लेते हैं, फिर पेपर एग्जाम तो अल्टीमेटली ट्वेल्थ के बाद ही देना होता है। तो ये सारी चीजें ना एक हाइप क्रिएट किया गया है, माइंड को बहुत अच्छे तरीके से वॉश किया गया है। शायद मेरी बात आपको गलत भी लगे, इतने अच्छे से वॉश कर दिया गया है। टेंथ के बाद आपको सिर्फ और सिर्फ कॉमर्स आर्ट्स, जैसे ही आपने कॉमर्स या आर्ट्स लिया, आपने देखा होगा ग्यारहवीं के अंदर आपने एक चीज नोटिस की होगी, चल यार ग्यारहवीं तो कर लेते हैं, पढ़ाई करी है लेकिन ग्यारहवीं तो कर लेते हैं। लेकिन जो आपका ट्वेल्थ के अंदर जो आपका अटेंशन आ जाता है वो चीजें ग्यारहवीं से कहीं ज्यादा होता है।
और आपको पता है ट्वेल्थ के बाद आपको ऐसा कुछ बहुत बड़ी नौकरी नहीं मिल जानी और बहुत कुछ नहीं हो जानी। अगर किसी चीज की नौकरी की बात करूँ तो चालीस परसेंट पे भी नौकरी मिलता है और आप नब्बे परसेंट लाओ तो सेम नौकरी है, तो ऐसा कोई फायदा नहीं होगा। लेकिन आप ट्वेल्थ तक पढ़ते हो, ऐसा क्यों सर टेंथ और ट्वेल्थ? क्योंकि हमारे कई सालों से, मैं आपको अगर बात करूँ ना तो लगभग लगभग मान के चलो चालीस पचास साल पहले से मैं बात करूँ, ये चला आ रहा है कि भाई टेंथ एक मैट्रिक बहुत अच्छा एक चीज है, इसे पढ़ लेना चाहिए, मतलब मैट्रिक बेस है, टेंथ अच्छा है, इसे पढ़ना चाहिए। लेकिन आप सभी पास जो वीडियो देख रहे हैं डेफिनेटली सभी ने पास कर रखा है। आप रियलाइज करो यार, जो वो चीजें बोली गई थी कहीं ना कहीं वो एक चला आ रहा था सिस्टमेटिक, लेकिन वो चीज अप्लाई हुआ नहीं। सेम ट्वेल्थ भी ऐसा एक सिस्टमेटिक चला आ रहा था, पढ़ ले पढ़ ले, इतनी मेहनत करी, नब्बे नंबर लाए, पचानवे नंबर लाए, लेकिन ऐसा कुछ तो हुआ ही नहीं। अब ट्वेल्थ के बाद ना एक और नैरेटिव चलता है। ट्वेल्थ के बाद पता है एक क्या सिचुएशन चलता है कि ग्रेजुएशन, यानी अगर मैं कॉमर्स को पढ़ा रहा हूँ तो bcom, अगर आर्ट्स के बच्चे हैं तो बीए, और साइंस के बच्चे हैं तो बीएससी, ठीक है ना। मैं फिलहाल bcom की बात करूँगा, सिर्फ bcom, क्योंकि मैं bcom पढ़ा रहा हूँ। जिस फील्ड में मुझे पता है मैं उसी की बात करूँगा, दूसरी फील्ड का मुझे पता ही नहीं बीए का, तो मैं उसके बारे में कोई आ, मतलब टिप्पणी या फिर कोई कुछ बोल भी नहीं सकता, क्योंकि सच्चाई है मुझे नहीं पता। अब bcom के अंदर एक बहुत पहले टाइम से एक बात चली आ रही है, यार bcom करके क्या ग्रेजुएशन कर ले और साथ के साथ कुछ और कर ले, इसके साथ के साथ कुछ और कर ले। और ऐसा आप नहीं फंस रहे, मैं भी फंसा था कि भाई bcom कर ले और साथ के साथ कुछ और कर ले जो कि तुझे बेनिफिट हो जाएगा। आप साथ के साथ तू क्या कर ले, ऐसा कर ले सीए कर ले, साथ के साथ सीएस कर ले, साथ के साथ सीएमए कर ले, साथ के साथ कंप्यूटर कोर्स कर ले, साथ के साथ सीजीएल की तैयारी कर ले, साथ के साथ गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर ले, साथ के साथ यूपीएससी की, ये सब कर ले। और फिर ग्रेजुएशन, अरे bcom तो हो ही जाना है, क्या करेगा करके छोड़ना, bcom तो ऐसे एग्जाम से पहले पढ़ के दे दियो। ये आपकी सोच नहीं है, आपके दिमाग में ये सोच डाला गया है। और आप अगर आप ध्यान से देखो तो अगर मैं इन सारे जो कोर्सेज की बात करूँ, जिस आप कोर्सेज की बात करते हो सर, सीए करें, सीएस करें, सीएमए करें, और एमकॉम तो चलो ग्रेजुएशन के बाद, और पीएचडी। आपको पता है ग्रेजुएशन में आप क्या-क्या सब्जेक्ट पढ़ते हो तीन साल में? तीन साल में आप ग्रेजुएशन में जो कोर सब्जेक्ट्स है जो आप पढ़ते हो, मैं आपको सच्चाई बताता हूँ, फाइनेंशियल अकाउंट डिसोल्यूशन इसमें है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इसमें है, इसके अंदर फाइनेंशियल अकाउंट प्रिपरेशन है जो कि कहीं भी अकाउंटिंग करने में करना पड़ता है, बिजनेस लॉ, किस तरीके से बिजनेस के अंदर कौन से कॉन्ट्रैक्ट होता है, चेक बाउंस होता है तो कौन से कॉन्ट्रैक्ट बाउंडेशन होते हैं वो सिखाया जाता है, कॉर्पोरेट अकाउंट, कंपनी की अकाउंटिंग कैसे की जाती है, अमलगमेशन कैसे किया जाता है, डी मर्जर कैसे किया जाता है, होल्डिंग सब्सिडरी को कैसे किस तरीके से टेक केयर किया जाता है, रिकंस्ट्रक्शन कैसे किया जाता है, शेयर कैपिटल का वैल्यूएशन कैसे किया जाता है, यानी मच मोर इसके अंदर। कंपनी लॉ, किसी कंपनी को बनाने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट है, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे पढ़ाया जाता है अल्टीमेटली। तो हमारे लाइफ के अंदर ये सब्जेक्ट्स मैं पहले बता रहा हूं क्या है। कॉस्ट अकाउंटिंग, किसी प्रोडक्ट की कैसे कॉस्ट निकाली जाए, फाइनेंशियल मैनेजमेंट, मैनेजमेंट लेवल पे किस तरीके से फैसले लिया जाए, इनकम टैक्स, अगर किसी कंपनी का इनकम टैक्स होगा तो कैसे, मैनेजमेंट अकाउंट किस तरीके से अकाउंट्स, मैनेजमेंट डिसीजन कैसे लिया जाए, जीएसटी मुझे बताने की ज्यादा जरूरत नहीं, आपको पता है कितना पॉपुलर है। ऑडिट, ऑडिट भी सब्जेक्ट है। और एक बात मैं मजे की बताऊं तो सीए के अंदर आपको फाइनेंशियल अकाउंट भी पढ़ना पड़ेगा, कॉर्पोरेट अकाउंट भी पढ़ना पड़ेगा, जीएसटी भी पढ़ना पड़ेगा, इनकम टैक्स भी पढ़ना पड़ेगा, ऑडिट भी पढ़ना पड़ेगा। सीएस के अंदर भी ये सारे सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे, सीएमए के अंदर भी आपको ये सारे सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे, और एमकॉम के अंदर भी ये सारे सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे। और पीएचडी करते हो या नेट की तैयारी करते हो, प्रोफेसर की करते हो, तब भी ये सारे सब्जेक्ट आपको पढ़ने पड़ेंगे। अब मैं एक सा, एक सिंपल सा सवाल पूछता हूं आपसे। हम एक काम करते हैं ना, ग्यारहवीं नहीं पढ़ते हैं हम, ग्यारहवीं क्योंकि ट्वेल्थ में अच्छे नंबर लाने हैं ना, हम ग्यारहवीं को नहीं पढ़ते, ग्यारहवीं तो ऐसे हो जाएगा चल ठीक है, लेकिन मैं चाहता हूं मेरे ट्वेल्थ के अंदर बहुत अच्छे मार्क्स आ जाए। आप खुद अपने मन से सोचिए, अपने मन से सोचिएगा ईमानदारी से, क्या ये पॉसिबल है? आपने ग्यारहवीं में अकाउंट्स नहीं पढ़ी और बारहवीं में है, इंपॉर्टेंट है, आपको पता है बहुत अच्छे नंबर आ जाएंगे, पॉसिबल है? तो आपके मन से जवाब आएगा नहीं सर ये पॉसिबल नहीं है। ये जो पुराने सिनेरियो चला हुआ है ना, मैंने देखा बच्चों ने क्यों नहीं जॉब मिलती ग्रेजुएशन के बाद, bcom के बाद। लिटरली अगर आपने bcom किया है तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनसे मैंने बातें भी की है, उनको bcom के सब्जेक्ट कंटेंट में क्या है ये तो पता ही नहीं। सेमेस्टर वन वालों की मैं बात कर रहा हूं, अभी एडमिशन लिया होगा उनको यही नहीं पता होगा हमारे पास सब्जेक्ट क्या है। वो मोबाइल में निकालेंगे, वो देखेंगे यार ये भी है, ये भी है, ये भी है, वो परेशान हो रहे हैं। किसी को सब्जेक्ट नहीं पता तो पढ़ने की बात दूर है। तो मेरा बस कि मेन कंसर्न था कि भैया अगर आप जैसे ग्यारहवीं इलेवेंथ क्लास अच्छे से ना पढ़ के बारहवीं स्ट्रांग नहीं कर सकते, ऐसे ही अगर आपने bcom अच्छे से नहीं कराना, मैं पढ़ने की बात कर रहा हूं, मार्क्स को छोड़िए यार, पचास साठ परसेंट नब्बे percent nine C G P ten C G P हटाइए, अगर ये सारे सब्जेक्ट आपने bcom के अंदर पढ़ा है तो मैं गारंटी देता हूं आपके जितने भी ये कोर्सेज हैं ना, C A, C S, C M A, M com, P H D, मैं ये नहीं कहूंगा कि ग्रेजुएशन के सारे सिलेबस आपको इसमें आएगा, लेकिन एट्टी परसेंट, एट्टी परसेंट आपका कोर्स कवरअप है bcom के अंदर। आप मैच कर लीजिएगा। आज सीए के बच्चे बहुत सारे होते हैं, सबसे गलतफहमी सीए के बच्चों को होता है यार bcom तो हो जाएगी, हटाना, सिलेबस मैच कर लेना, पूरा सेम मिलेगा आपको। तो अगर आपने bcom, क्योंकि हमारा ना पढ़ने का ना एक स्टेप्स होना चाहिए, अगर bcom आपने बड़े अच्छे से पढ़ा है तो आपको इन में भी कहीं दिक्कत नहीं आएगी।
और मेरा मानना है कि अगर आपके पास कोई ऐसी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं है तो अपने आप को समय दीजिए आप एजुकेशन के अंदर। अगर आपने एजुकेशन में समय दिया है तो आपको एजुकेशन पूरा आपको भी रिस्पेक्ट करेगा, जितनी सैलरी आप चाहोगे उतने लाइफ में मिलेगा। हमारा सबसे मेन है, बच्चे कहते हैं कि मैं सीए कर रहा हूँ, bcom तो हो जाएगी, ठीक है भाई bcom छोड़ दिया, वही बात है ना, ग्यारहवीं हो, ग्यारहवीं तो हो जाएगी, मैं ट्वेल्थ कर रहा हूँ, ऐसा पॉसिबल नहीं लग रहा ना आपको, तो यहाँ पे भी नहीं है। अब कुछ बच्चे करते हैं दोनों में अच्छा कर जाते हैं, वन परसेंट रेशो है, वन से टू परसेंट रेशो मान लो, बाकी what about उनके, और एक परसेंट दो परसेंट को देख के हम सब भी उसी के रास्ते पे चल लेते हैं। तो सबसे पहले अपने आप को कॉन्फिडेंस जो आपका है, कॉन्फिडेंस जरूरी है, लेकिन गलत कॉन्फिडेंस बेकार है। सबसे पहले अपने माइंड में लेके चलिए कि सर bcom हमें करना चाहिए और अच्छे से ईमानदारी से। सेमेस्टर वन वाले बच्चों ने जिनका रिजल्ट आया है अभी, खुद आप सोच लो आपने क्या पढ़ा था, अभी आपको क्वेश्चन पेपर पकड़ा देना, आप दस नंबर नहीं ला पाओगे सेमेस्टर वन के पेपर में। सेमेस्टर टू के अंदर कॉर्पोरेट अकाउंट का भी क्वेश्चन पेपर पकड़ा देना या बोले कल टेस्ट है, चलो कॉर्पोरेट अकाउंट का आपका पेपर री एग्जाम हो गए, भाई साहब जान सूख जाएगी आपकी। अगर बोल दिया जाए कि रीटेस्ट लेंगे तभी आपको मार्क्स दिए जाएंगे, मतलब कि हिल जाओगे कि, क्योंकि कहीं ना कहीं आप सब्जेक्ट को जो पढ़ रहे हो ना, वो पढ़ रहे हो पेपर को पास करने के लिए। और हमारे एजुकेशन सिस्टम में जो ये सब्जेक्ट बनाए गए हैं, कभी इस पर्पस से नहीं बनाए हैं कि आप पास हो। और मैं भी इसलिए पढ़ाता हूं कि आप पास हो, सिर्फ इसलिए नहीं। बहुत बच्चे मेरे ना क्लासेस को देख के, ये यूट्यूब पे देख के बोलते हैं यार सर इनके पास ना बहुत लंबी लंबी क्लासेस होती है, बहुत डिटेल में पढ़ाते हैं, डेप्थ में पढ़ाते हैं, इसलिए सही नहीं लगता। इनफैक्ट कई बच्चों का मेरे पास कॉल भी आता है कि सर आप ना बस ये ये करा लो, you know कि मैं आगे कैट के एग्जाम की तैयारी करूंगा या यूपीएससी का मैं सोच रहा हूँ, या फिर मैं आ, प्रोफेसर बनूंगा, या फिर मुझे सीए आगे करना है, तो ग्रेजुएशन तो बस ऐसे ही कर रहे हैं। भैया आप इस चीज़ को समझिए, ऐसे ही कुछ नहीं होता, हर किसी में मेहनत लगती है। और बिलीव करना, अगर जो सब्जेक्ट मैंने यहाँ लिखे हैं ये सारे सब्जेक्ट आप ईमानदारी से कर लो, ईमानदारी से पढ़ के करो, भाड़ में जाए नौकरी, पैसे के पीछे मत भागो, जॉब के पीछे मत भागो, करियर सेट के पीछे मत भागो, कुछ नहीं मिलेगा। ये सारे सब्जेक्ट बहुत ईमानदारी से करना। इसके बाद जो प्रोफेशनल कोर्स है ना, इन सब आपके आगे टिकने वाले नहीं है। सीए के अंदर क्यों बच्चों के सुना है आपने कि दस अटेम्प्ट लग जाते हैं, पंद्रह अटेम्प्ट लग जाते हैं, बहुत टाइम हो गया सीए पास नहीं होता। रीजन सबसे बड़ा यही है कि जो हमारे पास था उसको हमने value नहीं दिया और जो नहीं है उसके पीछे भाग रहे हैं। अगर जो था उसको अच्छे से करते तो कोई मतलब बचता नहीं है इनके काम के। ट्वेंटी परसेंट मेहनत एफर्ट डालना है, एटी परसेंट ऑलरेडी bcom में कर रखा है, आपको कोई परेशानी ना नहीं आएगी इसके अंदर। अब कैट की बच्चे बोलते हैं तैयारी, भाई कैट की तैयारी करोगे आगे चल के तो यही सब्जेक्ट पढ़ना है ना आपने।
फिर वहां पे कोचिंग ढूंढते हो। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो एमबीए के अंदर कोचिंग ढूंढते हैं, कोई कोचिंग बता दो सर आप प्लीज पढ़ा दो मुझे, फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ा दो। और फाइनेंशियल मैनेजमेंट है एमबीए के सेमेस्टर टू में, I guess to या थ्री में है, आ, है एसओएल के अंदर भी है, du के अंदर भी है। वो बोलते हैं सर फाइनेंशियल मैनेजमेंट की क्लास मिल जाएगी क्या? मैं बोलूँगा फाइनेंशियल मैनेजमेंट की क्लास, सारा सिलेबस तो वही है जो bcom में सर हमने उस टाइम पे तो ऐसे ही कर लिया था, लेकिन अब पढ़ना है। मैं एक ही बात बोलता हूँ, सॉरी अब तो आपका नहीं होगा, अगर पढ़ना है तो आप bcom वालों के साथ ही पढ़ सकते हो। सेम एमकॉम के अंदर कहानी है। और यूजीसी नेट जो होता है, नेट की भी बहुत बच्चे तैयारी करते हैं। भैया नेट के अंदर ना आपके दस यूनिट होते हैं, जो सेकंड पेपर होता है दस यूनिट, उसके अंदर पूरा सर एक एक सब्जेक्ट कूट कूट के आया हुआ है और कुछ भी पूछ लेते हैं वो। तो मेरा बस यही कहना था कि प्लीज आप ग्रेजुएशन को लाइट मत लो। अभी अभी आपका रिजल्ट आया हुआ है, रिजल्ट अभी किस किस का आया है, और रिजल्ट जिसका भी आया, मैं ये कमेंट नहीं कर रहा कि अच्छा रिजल्ट आया बेकार रिजल्ट आया। देखो सेमेस्टर वन का रिजल्ट आ चुका है, सेमेस्टर चार का रिजल्ट आ चुका है, bcom और ऑनर्स प्रोग्राम, और इनफैक्ट सेमेस्टर टू का regular वालों का रिजल्ट आया है। तो अभी भी आपके पास अब सौ दिन तो नहीं है, जो भी नब्बे दिन बचे हैं उसके अंदर जी तोड़ मेहनत करिए। सारी क्लासेस हमने स्टार्ट, हम मेरे पास, मैं ये नहीं कह रहा कि मेरे से क्लासेस लेके जल्दी से जल्दी स्टार्ट कर लो, आप आपके नियर बाय जो भी लगता है ना आपको बेनिफिशियल जो भी लगता है वहां जाके आप क्लास को स्टार्ट कर दीजिए और पढ़ने लग जाइए और अपने गोल की तरफ धीरे धीरे बढ़िए। भागने से गिर जाएगा। भागने वाले बच्चे दो परसेंट होते हैं, हमें उस दो परसेंट में नहीं जाना। हम ठीक है नाइन्टी एट परसेंट में अपने आप को रख रहे हैं, ठीक है, उसी के हिसाब से चलेंगे। लेकिन एक बात ये याद रखना, हमेशा दो परसेंट इंसान सक्सेस नहीं होता, सक्सेस तो सारे ही होते हैं, लेकिन कोई जल्दी कोई पहले। अगर आप इस सिस्टमेटिक में चलेंगे तो जल्दी हो जाएंगे। तो ये सारे जितने भी आपके सब्जेक्ट्स है, you know very well कि आपके क्या क्या सब्जेक्ट है। सेमेस्टर वन के अंदर एफए है आपका, जो मेन सब्जेक्ट मैं बता दूं। सेमेस्टर चार तो नहीं, सेमेस्टर तीन कहूंगा, रिजल्ट आ गया ना इसका, तो आज रिजल्ट की बात कर रहा था। तो अभी हम जैसे है ना, जो सेमेस्टर वन है इसकी भी क्लासेस है, सेमेस्टर आपका थ्री चलेगा और सेमेस्टर पाँच चलेगा, तीन सेमेस्टर चलेगा। इसके अंदर मेन सब्जेक्ट एफए है, सेमेस्टर तीन के अंदर मेन सब्जेक्ट एफएम है, और एफएम के साथ साथ आपका और भी कुछ मैथ्स और स्टैट्स है, लाइक, तो ज़्यादा डिटेल लंबी वीडियो हो जाएगी। सेमेस्टर पाँच के अंदर भी एफएम है आपका। ये ओल्ड कोर्स वाले बच्चे और ये दोनों न्यू कोर्स वाले बच्चे हैं। इनकम टैक्स में इतने बच्चों की यार आई हुई है ना, वो बच्चे परेशान हैं, अब उनके मन से पूछो, उनके लिए भी मैं वीडियो लेके आऊँगा बहुत जल्दी, बहुत जल्दी मैं कोशिश करूँगा। तो ये सारे कोर्सेज भी हमारे पास भी आ चुका है, हमारे पास भी, और कोर्स का प्राइस हम वैसे भी इतना ज़्यादा नहीं रख रहे हैं, और ज़्यादा कम का देखो मैं नहीं बता सकता, वो आप ही बता सकते हो। जिसको भी अगर लगता है कि सर हाँ सर ने जो बोला सही है, तो आप जाइए फटाफट नियर बाई कहीं कोचिंग से बात कर लीजिए। जिसको लगता है कि भैया आप कोचिंग ऑफलाइन ऑफलाइन नहीं जाना है, ऑनलाइन अवेलेबल है, मैं ही पढ़ाऊंगा, सारी चीज़ें बुक्स वगैरह कौन सी लगेगी नहीं लगेगी सारी चीज़ें बताई गई है, सब कुछ होगा। आप कमेंट में डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, और कमेंट में भी डाल रखा है, पिंग करके कांटेक्ट करिए और उनसे बात करिए, सर ऐसी ऐसी बात है। जिसको लगता है कि भाई वो पेमेंट करने का अफोर्डेबल नहीं है, डिस्काउंट बोलिए कि भाई सर हमें डिस्काउंट चाहिए, हमारे साथ ये जेन्युइन प्रॉब्लम है, आपको जरूर हेल्प किया जाएगा। मेरा एक ही पर्पस है कि bcom यूजलेस नहीं है। अगर आपने bcom को यूजलेस करा, अगर आपने bcom के ऊपर ध्यान नहीं दिया, तो फिर आप मुश्किल में पड़ जाओगे। तो होपफुली आपको मेरी सारी बातें समझ में आई होगी और मैं बहुत जल्दी और भी तो अपने दोस्तों को जो पुरानी परंपराएं आ रही है उसको ख़त्म करिए और ध्यान दीजिए। sol के अंदर अच्छे नंबर आते हैं, नॉन के अंदर अच्छे नंबर आते हैं, regular के अंदर अच्छे हैं, और पूरे हिंदुस्तान में कोई भी बच्चा ग्रेजुएशन कर रहा हो तो इसके ऊपर अलर्ट फोकस करके करिए, रिजल्ट आपको मिलेगा। और आपको ये बदलना है, ये जो चला आ रहा है ना पीछे कई डिकेट से चला आ रहा है कि भैया ग्रेजुएशन तो बस कुछ फायदा नहीं है, है फायदा भाई है। आप ग्रेजुएशन जब अच्छे से करोगे तभी तो अगले कोर्स को बहुत अच्छे से कर पाओगे। आपको मानते हैं कि ग्रेजुएशन के बाद नौकरी नहीं मिल रही है, लेकिन जो अगला कोर्स कर रहे हो वो भी तो ग्रेजुएशन से ही कनेक्ट रहने वाला है। समझ रहे हो ना बात आप? तो होपफुली आपको समझ में आया होगा। तो thank you so much video को देखने के लिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, अच्छा लगे और लगे कि भाई मैं सही बोल रहा हूँ, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब तो करते ही हैं आप, तो अगर लगता है कि आपको सही बोल रहा हूँ मैं तो उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करिए आप बहुत जल्दी। बहुत कम टाइम बताया, बस नब्बे, नब्बे से आपको पिचासी दिन बचे हुए, लग जाइए, जी तोड़ मेहनत कर लीजिए और बस तोड़ दीजिए आप और फोड़ भी दीजिए, ठीक है। Thank you so much, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।